जो मतलब उन पॉइंट आंके उपर छत्री के आप वाज जो पॉइंट मनेगा मानलो बच्छो पहले वाले में वोल्ट ड्रोप हुआ two वोल्ट तो कितनी पॉटेंशियल होगी सर्थ इस पॉइंट पेमी eight potential है इस पॉइंट और आपगा eight potential है बचे ये एक बहुत बढ़िया वेटिज का टोपिक है बिटा करन्ट इलेक्ट्रिसिटी बहुत अच्छा वेटिज है तीन कुछन बनते बिटा और तीन में से दो कुछन आएंगे तो दस्वी किलास का बच्छा भी सोल को रहेगा बाके एक के लिए मैनित करते हैं जहां से आ रेट ओफ फ्लो ओफ चार्ज इक दलान पहले से लिख वारा रेट ओफ फ्लो ओफ चार्ज इस नोन एज इलेक्ट्रिक करंट बच्छ के सिरे मैंने क्यूब आई टी बिटा अब मैं ऐसे कैपिटल क्यू नहीं लिखना चाहता है अब तक तो मैंने कैपिटल क्यू ऐसा मत दिमागे में भी ठाग रहे ना सरो छोटा क्यू तो आपने डिस्ट्रिबिशन वाला चार्ज बोलते थे बच्छो मैं स्मॉल क् चार्ज को बोल रहा हूं अभी आपको कैपिटल क्यू मैं क्यू नहीं करता हूं जब भी आपको इस्टेंट पूछ ले कि आपका किसी टाइम पे यह आपको फॉर्मूला बंतर इस्टेंट वाला को याद है दो स्पीड के लिए में सम्झा तर बच्छो आपको डिस्टेंस इस एक पॉइंट की निकाल पर संभाव नहीं होता इसलिए पॉइंट से पहले और बाद का थोड़ा सा पॉइंट लेता इसलिए डिक्यू याद्ट इसा लिखा जाता था बच्छो कहां काम आईगा यहां से काम आईगी कोई बोल दे सर चार्ज जो आपका टाइम अच्छ इस तो कि आप यह हैं की आगा जीक्या राणा और गावल यह जायार में इसंपल क्यूप इटी कूछalt और इस त्याम प्याउ स्थांप ची चांग राज़ करना पड़ेगा आपको चेक करने के क्लिए बच्छ चाहें इस लिख ऍाम में दे सकता है कि ऐसे कुछ दे रहेता टू इपावर माइनस टू टी कोई दिक्क दे नहीं है इसका डिफ्रेंसियेशन आप जान प्यों कर लोगे राज़ाएगा सब्सक्राइब बना शावाज बना बच्व आपने अभी अपको लिखना नहीं अभी मेरा नाम से समझा रहा हूं बात तो सुनना मैं लिखाओंगा अच्छे से लिखना उसी को आप अपनी मर्जी जल्द वाजी मत करना देगा एक वर्ल्ड हम पहले सुन चुके बच्चों करेंट इलेक्टि किया मैं मैं उसकी बात करना युदी बच्चों में पर को लेंथ और ले भी खाई देगा तो आपको देखना पड़ा है सब्सक्राइब कौन सी एसे मैं बोल नहीं रहा हूं लेंट का अलग से बता रहा हूं तो यह होता पैरलल आपको बुला जाता है क्रो सेक्षेनल एरिया पर पार पर फ्लो या करेंट फ्लो यह चीजें तौपर आप सुन रहे हैं पहले बता रखाने बच्चो यह आपका सामने में इस दिवार वे यकोण सी होगी यह लैंशंभ और मैं से अंसर कर सकता शर पहले मुझे बढ़े गाओ करनट कहा सेकल काऊँ रही से रही लोगी योगा ळिक्षाया ज्यस्टाह में फिर इप णिर योडेने इसे और बड़ितों के पड़नट करता है अइसे की इसकी इधार की ढौन तो दिवार की थिकने से लेंथ और एरिया कुछ आजाएगा पर पेंडीकुलर जो पुर दिवार के लिए दिखाई देता है वह आपका एक्रोस एक्षेक्षनल एरिया सही है क्या ऐसे डिखो यह बच्छो यहां से और वहां तक ऐसे करेंट फ्लो करता दो फिर लेंथ को कि रेंडम जब आपका कंडुक्टर है नहीं लगता है लेकिन इल्ट्रों का बच्छो यहां और रेंडम मोशन है जब भी इटा रेंडम मोशन होता है तो उस ताइप में नेट इफेक्टियरे ऐसा बोलता है बचो देख एक बार में नेट वेलोसिटी ओव इलेक्ट्रों इस चीज को बच्चों में drift velocity नहीं बोल रहा हूँ जब तक conductor में आपके बास electron random motion में है कहीं बाहर से जुड़े नहीं हुए हैं अलग-अलग घूमते रहते हैं V की value 0 उसको मैं drift velocity नहीं बोलना चाहता हूँ simple velocity of electron net 0 है एक बात ऐसे लिखवाँगा जब तक बाहर से कोई अपने external electric filter नहीं लगाया conductor में बहुत सारे free electron random motion उसकी velocity net 0 होती है दूबार देखो थोड़ा चाहिशी चीज को modify करते है उसी conductor को बच्चों अब हमने ऐसे ज्वाइन करते हैं यहाँ आपका positive और यह आपका negative बढ़े वाले टर्मिल को प्लस बोला जाता है चोटे वाले को negative बच्चों मैं और अच्छे से प्रिसाइज हो जाता हूं इसको battery बोल पाना गला था बच्चे एक्चली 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 सेल है बैटरी ओदर में कई चीजे मना था दो तीन सेल जोड़ता सेल है सेल का पोजीटीव टर्मिल भीका बोला सरे लेक्ट्रों थे सर इलेक्टरी पिल्ड की डारेक्शन तो दख़ा ऐसी कुछ बंजाती इलेक्टरी फिल्ड की डारेक्शन ये इन गाता है और यह कोड़ अप्लोग को aja एक्चन चलने लग जाते हैं यह पॉजिटीव टर्मिनल था आपका हांसर पॉजिटीव था पॉजिटीव इलेक्टरन को अटकर था इस डारेक्शन चलने पड़ता बच्छो देखो इलेक्टरन की सब की एक ही डारेक्शन अब रेंडम मोशन नहीं बिटा अब सारे इलेक्टरन की ए यदि constant होगी तो मैं equation motion लगाऊंगा और variable होगा तो मुझे differentiation या integration से सोचना पड़ेगा फ्राद देखते हैं बच्छो ए क्या आ गया है यह इसको E को लिख देता हूं बच्छो यह charge of electron है charge of electron है बच्छो इसकी value कितनी होती है बच्छो इसकी value कितनी होती है बच्छो 1.6 into 10 power minus 19 बच्छो एम जो लूँगा बटा सरी है mass of electron है और mass of electron कितना था बच्छो 9.1 into 10 power minus 31 बच्छो इसे ही बल रहा हूं यह क्या बच्छो आपका यह external electric field बच्छो मैं यह uniform लेके बात करूंगा external electric field आपका है अच्छा ऐसे ही मैं बता रहा हूं बच्छो मास ओफ प्रोटोन इस चीज में मेरा कोई यूज स्टार नहीं है फिर ऐसे ही बता रहा हूं कुछ चीज रिलाइज कराने के लिए बच्छो मास ओफ प्रोटोन ने बहुत ज्यादा होता है इलेक्ट्रोन से मास ओफ प्रोटोन नहीं चलता है इलेक्ट्रोन चलता है क्यों चलता उसकी कहानी पर समझा रहा हूं एक पहले इसका अंसर लेते हैं सरी कॉंस्टेंड की वेरियेबल है बहुत बच्छो अपने पास फोर्स आजाएगी सर फोर्स डिवाइड बाई होता है आपका मास फोर्स क्या जाएगी सर इलेक्ट्रोन और आपका इलेक्ट्रि फिल्ड भी यह निफोर्म अच्छलेशन क्या जाएगी कॉंस्टेंट बच्छो यह पैला सवाल यह आपका सही हो गया सरी वेरियेबल एक्ट्रिशन नहीं है कॉंस्टेंट है और कॉंस्टेंड में बच्छो निकालना क्या चीज सर मैं चाहता हूं आप वेलस्टी बना लो वेलस्टी बना लो बच्छो फर्स्टी लगाए देए वी इस उक्वल्टी यू प्लस एटी इनिचल जीरो मान लेते हैं वी को बच्छो में निकालना है इसको बच्छो में एक अलग नाम देदिया वी डिट्रिप्ट वेलस्टी एकी वेल्यू क्या दिवेटा आपके पास इए डिवाइड बाइए माइनस साथ था टी को टाइम ले लिया बच्छो यह उतना रिलेक्सेशन टाइम तो अगर बच्छो टाइम बोला जाता इसको में अच्छे से लिखता हूं रिलेक्सेशन टाइम यह एक्चुली इस वें को लिजन के बीच का टाइम होता है ती अब पोजिटी टू किसकर बच्छ इलेक्ट्रीक फिल्ड के डिरेक्शन से कैसा है माइनस आप पोजिटी टू एक्स्टर्नल इलेक्रीक फिलद बाट समझ में भार यहां दिख भी जाएगा सर इलेक्ट्रिफिल की डिरेक्शन ऐसे तर वे आप इलेक्ट्रों कहा चलो यह में एक word लेगा डृटिफी एलेक्ट्रिक विल्ड जो लगेगे एक्सिन उसी आपोजिश चलए इलेक्ट्रोन चलेंगे सरे लेक्ट्रोन को लेंगे प्रोट्न क्यों नीचलेंगे अभी मापको लीट्रल भास्तान समझा रहा हूं बाद में आपको सिर्फ समझा दूँगा ब लेकिन मने यमास पणा बीदर ऐलेकट्रन का बहुत कम है मास बहुत कम तो एकस्ल Independence अशेरीस नोट जाएख एज In absence of electric field, external electric field, in absence of external electric field, absence or electric field, go underline करना, in absence of external electric field, free electrons in a conductor, conductor go underline, free electrons in a conductor, will move randomly, will move randomly. that means, net velocity of all electrons will be zero, that means, net velocity of all electrons will be zero, zero को underline करो, absence of electric field, net velocity of all electrons will be zero, बचल ये बनावे एक बार, बचल आपको चिकनी चीज़ पे हाथ बढ़े घसकेटिने लग जाओ, बचल आप जाओ, बाहर से कोई, आपका फिल्ड एक्स्टरनल वो इसको जबरस्ति की चता है, बना बचाँ आपने, आगे लेको एक पार, बेहाँ जाओ, बना रड़ेसों से के लेक्स्टरनल वो इसकेटिने कीज़ लदे लेक्सेयों, इसकेटियो पंड माँ जाओ, बना भार, washo that perceptors, electrons will start moving towards positive terminal electron's will start to move towards positive terminal , bracket मे लिखो that is opposite to external electric field Northwestern, therefore, net velocity of electrons will be non-zero net velocity of electrons will be non-zero and known as drift velocity net velocity of electrons will be non-zero and known as drift velocity बच्छा non-zero को इंटरलाईज करो और external field is applied उसको लिए बनाओ ऐसे खाली बेठा पूछ रहा हूँ proton और neutron में कौन जादा भारी होता है proton और neutron में कौन भारी होता है किसका मास जादा है neutron का और proton में neutron जादा होता है बहुत जादा इफ्रेंस नहीं होता पिटा लेकिन यहाँ कई गुना डिफ्रेंस है हजारों में न यह कंसिडरेबल है अब अबना में टोपिक relation between electric current and drift velocity relation between electric current and drift velocity बच्चों अब करन निकालेंगे तो rate of charge आप जानते हैं बच्चों सिंबल यहाँ फिक्स हैं एंजो लेंगे बच्चों number of electrons per unit volume unit volume unit volume है कितने electron हो बच्चों इसका बोला गया है यह electric आप जानते ही हो बागी एक बार देखो बच्चों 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 आपने यहां इसको बाहर से जोड़ा हुआ है इसकी बात कर रहे हैं अपना कितना flow आप ही rate of charge बच्चों इसकी लंबाई dx है और इसमें जो आपका चार्ज फ्लोव तो डी टी टाइम में फ्लोव कर जाता दा फिर प्र आई कितना देखो बच्चों आई का देखी फर्मूला है आप बतादो चार्ज डिवाइड बाई टाइम कर लो आंसर निकाल लेंगे को जी से करना लो देखो एक बार चार्ज के लिए मैं बहुता हूं सर एन नंब्र ओफ देखोर आप इसलिए मैं आपके फर्मूला बन जाएगा सर एन ये और यह क्या हो जागा बच्छों वीडी त्यूंकि बच्छों इसलिए छोटा सा पॉइंट बना के निकाला और बच्छों यह भी लिखुआ हुआ निचे लिखेंगे बनाश्या बच्छा बच्छा बिट्वीन एक युनिट वडियों इसलिए यह सिंपल चाहिए अर्श्टा सिंपल अज्ट नहीं या लिखा हुआ यह दो तीन लाइन इस लिखेंगे बनाश्या बस रुले क्या था रलेश्ट बिट्वीन इलेक्टिक कंटेंड डिट्व एलस्टी ती तो एक दो टर्म नहीं या जाई बस उसको मच्छे रेट करना से लिखेंगे यह पको याद बिगा न एज रखता अच्छे से न एक दो लाइन मन निचे क्या बनाए बच्छो आपने अराम से बनाओ बनालिया क्या ग्या गूट इको शावाज करन्ट विल फ्लो फ्रों हाई पोटेंचल तो लो पोटेंचल बोत घ्यान की बात हमें पता ही थी लिखवां मेरे यादित कर स्क्रंट विल फ्लो ज्रोर फोटेंचल तू लोव पोटेंचल एक लाइन व निचे लिकवा बटा इलेक्टिर पूर्टों इस इस्केलर कोंटी चैल एस अलेक्ड कोंटिट एस जबतलो लोग ग्रणिचैशन प्ता हुशं की डारीक्शन तो है धिर्चर्ण नोनन पता strengthen लोगे फिर भी वेक्टर ने क्योंकि यह सिंपल एडिशन दो प्लस दो चार हो गया से थोड़ी बात एंग तर्मारी बच्छो अ करेंड डेंशिटी उसका च्छे समझा दूंपर को मां बड़ा यूज करूं थोड़ी देर में उसका बहुत अच्छा यूज करूंआ बच्छ देंशिटी और आपका किसका रिलेशन में बनाना हो बच्छो आई के साथ क्या बनता है करेंट देंशिटी को डिफाइन के सखिया जाएगा पले यहां देख लो फिर आपको अच्छे लिखवा भी नहीं है अब मैं जानगा हो करेंट कहां फ्लो करेगा सार एन एवीड होत बेटा पुछी जे डिफाइन करना जी होता बेटा सींपल सींपल आई डिवाइड बाई ए लेक्टर और यह बच्छो आप ऐसे लिखता हो डी आई डिवाइड बाई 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 डी अबटा चुका मैं एरिया कैन बी ट्रीटिड एज वेक्टर एरिया डिरेक्षन के हो तो आई भाई है सही में गलत नहीं बोल रहा है इसकी देखो बच्छो क्या बन जाएगा एंपियर पर मीटर स्केर बच्छो डाइमेंशनल फॉर्मॉला इंपोर्टेंट होता इसका क्योंकि यह वोल्लिम लगने लग जाता आपको वोल्लिम नी एरिया है तो डाइमेंश इस थाइप इईडेया अब बताओ आपकार हो गया ऐसा है लेंए बजाए बत्ちतों आप झालता हो लेता हूं हमने एता है रेया क्या किया बच्छो इस कुछ कट कर लिया टरेंगा ऐसा कुछ को सक्ता था डी आई का इसा लिख सकते हैं क्या जे और आपका डी ए आगए देगो बच्छो कंपोनेट देगो कैसा यह थीटा क्या बन जाएगा बच्छो आई की डारेक्शन में सरीए डी ए कोस्ट थीटा तो जब अच्छा हुआ इस फॉम में लिखना और इंटीरेशन लगा देना क्य बहुत बड़ी चीजने जोड करना होता जमा करना सिंपल तो डी इसने इंटीकेशन बना हुआ है इक बात इसकी डारेक्शन सेम एस डेट और आई डिवाइड भाई आप एक कर लो कुछ अलग से एंगल दिया हो अरे आपको यहाद ही नहीं है इसे फोर्स लगा है तो यह ले लिया और यहाँ फोर्स अब बता श्ट्रेश बताओ तो यह कंपोंटे लेने पड़े दो यहां तो आपको ऐसी कुछ चीज है यह अरिया आपको नहीं दिया बड़े कुछ अलग से एरिया यह फिर बताओ तो जाद अच्छे से आज करना चीए सर एज डोट डिये कर ल सेक्शनल एरिया इते रेशओ और इलेक्रिक करंट टू को सेक्शनल एरिया एट एग एट एगेवन पॉन पॉन्ट एट एगेवन पॉन पॉन्ट इस जो अब निच्छे इसके प्रूफ हो जाएगे अगले स्टेप पही इसको पिटे अरिया को ऐसे भी सकता नहीं तब भी कोई अप जड़ा पुदर इस फोम में आप देखते हो थीटा यहां से ले लिया तब भी बात कुछ निया हो ही का नहीं मत आसे लों कैसे लूं हम यह जान जाएंगे आपका गड़ा इसका यूज देखना को तोड़ी देर में अभी एक लाइन के लिगो इटी ज़े वेक्तर क्वांटिटी इप इस अ वेक्तर क्वांटिटी एविंग सेम डारेक्शन आस देट अफ एलेक्ट्रीक फिल्ड यहां देखना एकबार बच्च ओंस लोग अपने अलग अ बच्छा कई वर्ड हैं कंड़क्टिविटी रजिस्टिविटी क्या है उसके इंपोर्ड तरीके से मैं जे का यूज करता हूं कुछ क्यूशन ऐसे होते हैं इसको देख के आप अंदाजाने लगा सकते हैं कुछ आइसा क्यूशन मापको दे देता यहाँ याँ याई है और एक 30 डिग्री दिया हो इसका बताओ क्या है इसकी रिजिस्टिविटी क्या इस अब उस ग्राफ देके इसको मैं एक लाइन मैं करना कैसा भी डेंजर सवालों पार आम से सोल कर लेंगगे नेक बात ओम सॅलों करहां चैनिक यूआ बस रेश्टिव सब्सक्राइं कोरें बाद सब्सक्राइश याद्ट कर्न दें एक पर यहां देखो बैस एक्चियो बच्छों लाइए होता है वी इकल टो आई अर्दस को बादे में बनाऊंगा रेश्यो ओफ करेंट डेंसिटी टू इलेक्ट्रिक विल्टी जो बच्छों सीगमा बनाऊ ने पेटे सिगमा इसका नाम होता वेटे चंड़क्टिविटी अ कंड़क्टिविटी अच्छों बात को सुनते रहे ना बच्छों लग से मैं इसको अभी रिलेट करता हूं कुछ कंड़क्टिविटी की वेली निकालते हैं कुछ लग कुछ फेक्टर आएंगो फेक्टर को देखते हैं अभी आप लिखना मान यहां देखो सर जे की की डिवाइड बाई क्या था बच्छों देखो कि याज करो में इए डिवाइड बाई एम पर इन टू टो ऐसा ही कुछता गया यह आप देखो बटा क्या मन जाए सर एन इसकेर एम इंटू टो और आपका इलेक्टरिक विल्डी यहां बच्छों मेरी ख्याल से वही चीज बच्छों इसका मतलब क्या हुआ यहीं मैं इक्वेस्चन नमबर वन को और टू को कंपेर करो तो अचली एन सकेर और तो डिवाइड बाई एम साही है क्या च्छों रिए है रिए बच्चा कंडुक्टिविटी की इन्वर्स एक चीज होती है रो देट इस वन डिवाइड भाइड इस और इसका नाम आप जानते हैं मोर पॉपुलर वे में रजिस्टिविटी रजिस्टिविटी बच्छो इसको रच्छे से लिखें क्या बन जाएगा एम एन इसकेर डिव बच्छो इन फोर्मूला लग से यार करना जुरूत नहीं बटा एन इए वीडिसे अपने बंजाएगा डिवाइड पाई आप एक रोगे अपने अब अनसर आ जाएगा इस फॉर्म में आप जानते हैं दिखा एक बार एक स्टेप में मनाई रिखाता है आप जानते बटा ओम सुलो तुसरी तरीके से तरीक आप लें क्या बोला जेई इकूल टू टू दिस और इंटू आप यह जानते हैं यह इधिवाइड बाई ए होता है यह एसा ही होता है रहीं क्या था पटेंशल डिवाइड भाई लेंग फेले तो आप जानते क्या बन जाएगा शुरू वी डिवाइड बाई आई क्या बन जाएगा बिटा वन डिवाइड या एल डिवाइड बाई रो इंटु एल आप इस चीज में क्या जानते हो आर होता है इसको आपने रेजिस्टेंस बोला है याद आपको सरम ने इसको नहीं बोला अर या तर रे पहला बेसिक था जे डिवाइड वाइए हमेशा कॉंस्टेंट है और उस कोंस्टेंट की वैल्यू कॉंड़क्टिविटी होती है यह अपने पढ़ावी है वी और आई के बीच में जब भी ग्राफ आएगा स्टेट लाइन आएगा इसका जो भी स्लोप होगा उसकी वैल्यू के आगी सर्वो रजिस्टेंट के बराव है ऐसे ही पढ़ागे तुम लोग ने ऐसा हमने पढ़ा ना बच्छो सवाल स्रबुस्ता उल्टा करके एक्जाम्पल वह मनें क्यों पढ़ाया पुश्रुवात वाली चीज उल्टा इसा बुच्छा बिटा आपने प बच्छों बच्चे को भी पता ही नियुक्त अपने पुरा पड़ा हुआ है पहले बढ़ा खाम पता क्या सोचते है सर रजिस्टिविटी रो हती है सरी अधा मेट्रिल प्रोपर्टी है इससे क्या लेना इस बात का बास समझे क्या आप ऐसे सोचने लग जाओगे सर अम क्य जाओगा रजिस्टिविटी रुटी होतां सराजा का रूट की अबास सम्झे क्या इस किष्टन को आप डाइट सोल करते हैं यह जानते हो यही किष्टन आपको वी और आई के लिए पुछ क्या आप उस तरह ना फटाक से बतारेते हैं और वी इकल आप जानते हो लेकिन ज अरे महात्मों यह पढ़ा तुम लोग ने ऐसे पहले है यह पढ़ा अपने से सही है जे और एकी फोर्म में उसका भी आप ऐसे है ना ऐसा भेंकरत पीमडेलो बेवकूब नी है आसान सवाल आप से पूछ रहाता है बिटेले के सवाल आप से इसा निपुछेगा अगलों व जाएंगे रूट 3, 1 by root 3, 1 by 2 roots, ऐसे option आजाएंगे तो आपको देखना अपटा है कहां से V is equal to IR में गलाप किसे बनाता आप आप आइसा इंगल बनाता तो एक्चली आंसर देना उसक्टी डिग्री आपको लेन आपको तब आ आएंगा पता है नहीं तम लोगों को ऐसे होत आपको एक तरीक यह हो लिखने है यह फॉर्मला थर्मल कंड़क्शन वाज़ एल ऑई के ऑफ कंड़क्टीडिक यह बोलता है इसा बनता ला बना प्र आपको आपको एक तो प्र आपको रिमाइंड को जहां भी फ्लोगा नबशा जप्लोग रहें दो ज़िए फ्लोगा नि इतना भी आपर 12th ये 11th लिन पर पढ़ते हैं बच्छो रेट ओफ फ्लो अब हमेंसा स्टडी स्टडी वाली कंडिशिन बढ़ते हो हमेंसा कॉंस्टेंट लेते हो जाहे बच्छो अपने बर्नॉली में पढ़ा हो अब फ्लूड फ्लो अवन वे स्टडी कंडिशिन बढ़ते हो आई हमेंसा कॉंस्टेंट रहेगा आप ऐसी कंडिशिन बढ़ते हो कांट दाओं क्या है एक पर नॉट नॉबर नोट नॉबर नॉट लिखवाता हूं resistivity, note number one लिकपड़ा, resistivity is a material property, resistivity is a material property it depends only on material of conductor, it only depends on material of conductor bracket में आपर छोटा सा star भाहता तर star का मतलो अप्रिपार इसे बुकिण लिछी देछा जिलिकाओ और लिकाओंगा ब्रेक्ट में तेम्परिच्टो गहासा श्टार बाना तो सम्झाओ अगो तेम्पराइच्रक्रों क्या है और इसे बर फोलrån सम्झाओ जी लिखा ढख आई मेटीरियलर अपक्टोर डिपेंडस ओन मेटीरियल अफ कि ज्म्ट्पर피डाइच्र tentang the को मा सेप और साइज ऑफ कंड़क्टर एल और यह तो सेप और साइज बेंड दो स्की प्रेकट में टेंपरिचर लेक्ट लेक्ट तो श्टार लगा कि इस तेमपरिचर अलग से समझाओं कि नोट नमबर थी बच्छा नोट नमबर थी से पहले हैं देखो एक बार बिटे अब आपको एसा कंड़क्टर दे चाहिए बच्छो आपको कोई ऐसा कंड़क्टर दे चाहिए बच्छो आपको कोई ऐसा कंड़क्टर दे और चाहिए सकल का बहुत गंदा ऐसा कंड़क्टर कोई फरकी नहीं पड़ता है यहीं मैंने बोला बच्छा रेट ओफ चार्ज फ्लोव कॉंस्टेंट रहेगा कुछ भी हो जाए ग्राफ ही कोई आई का पूछ लेगा ना आई ओल्टी का ग्राफ समें कॉंस्टेंट है कि अब स्ट्डी स्टेट ही बढ़ते हैं अब स्ट्डी स्टेट होती है हम पढ़ते नहीं हो आले कानी जावी फ्लो मिलेगा वारेट हमेशा कॉंस्टन एक बात यह है तुछ ने क्या किया थोड़ा सा वेरीसिन करके देखा नोट नंबर 3 समझा रहा हूं क्रेंट डेंसिटी क अरिया से इफैट ऑर इसका ढूर्ट इस अपने एक इस टाइप का कंडॉक्टर बना लियाए वच्छो आएसा यह आपने बोलता बच्छो बता जे क्या फरक पड़ेगा किश्ट करेंट डिन सब्सक्राइं की बराबर है टू से या वन की ज्यादा है या बच्छो 1 की कमर सवाल है इतना सर ने लिखाव दिख रहा है या बच्चो आपके पास या बच्चो आपके पास दोनों में बराबर है ऐसे अलग अलग उप्षना से पूछ लिए गए कि इन सवालों का बताओ बिटा यह वो किश्वन होते हैं सर बच्चा से सोचता है जनरली छोटा बच्चा बच्चा इस दिमाग लगाता देखो सर पुछ रहा है कम से कुछ तो दिमाग उसने लगाए यह तर नहीं होना चीए कुछ अलग होना चीए कन यह जानता हूं बच्चो आई चेंज नहीं होगा कैसा भी कंड़क्टर हो आई चेंज निको ता अंसर आ गए जे का फर्मॉला क्या हो जाई कम और जेवन की वेल्यू क्या हो जाएगी जादा कौन सा अप्शन आजा यह वाला सही है क्या दोबार देखो सब्सक्राइब करेंट कैसे करते हैं एन इए वीडी बच्चो आपके पास वह में फिर बोला आई तो यह अटादो नंबर इलेक्टरन भी चार्ज कॉंस्टेंटेंट बच्छ बन गहीं जैसे तरिंग वान जाएगा बच्चो कई सिर्फ कैसे ध्यान दियां मैं आप लिकले न कैसा भी कंड़क्टर किसी भी शेप और साइज का बचो कैसा भी कंड़क्टर आई हमेशा आई कॉंस्टेंट करनड़ काई ग्राफ ब्रहने विड़ा किस भी शेप हो अमेशा कॉंसा अवेल्यों अग हो सकती है वेल्यों अलग अलग होसी दो कंड़क्टर में लेकिन आई हमेसा वी दिन अकंड़क्टर कैसा होगा बच्छो एक कॉंस्टेंट सही है बना था नोट नमबर थी में पता निया यह से सवाल है बच्छो जो आप जानके तो हैं लेकिन क्या उस से में कुष्ण से रिलेट कर पा था निए आपको से प्रेक्टी सही है यह मैं बना लुग आइसा साहाल दिखेगा तो एसे अपने स्टार में एक्स रिखा व्ट एक्स लिखा करूं जो में तो लेना वेटा नहीं अब्स यह रहा निया ज़िए अपको लेगे आपका लेंट पे अरिया पेमेट्रियल पे य यह पर रेस्टेश में रहा किसके ऊपर इस्टेश डिमेंड करता है मेड्रियल पे लेंथ पे अरिया बे तीनों पे तीनों पेटिकार टेम्परेटर अप्शन में नहीं होता है होगा तो मामूली फड़ता क्या फरेक हो मैं समझा रहा हूं यह सिर्फ आई के लिए ट्रू नहीं बिटा सेम थर्मल करंट के लिए सेम रेट ओफ मास फ्लो में भी करेक्ट आपका फ्लिवड में कार्ण स्टडी स्टेट यह मत बोलतो उस्ट आशा का मैंसा होगा हां स्टडी स्टेट में सब्सक्राइब इफेक्ट ओफ टेंपरेचर ओन जो पर डिए शन्तेवाट इस सब्सक्राइब ट्रुटिफ आपको शन्तएब अपर जिए वाद अबिन इस्टिवीति अधना इस वहत नहीं तो क्यों लीए नहीं रिए से क्या प्रभा पड़ता है आप लोग जानते आप देंपरेच्ञ आए यह गेवन तेमपरेचर पे यह वन पलस अलपा देल्टाटी तेंपरेटर से रेस्टेंश पर फड़ता है सेन कहाने भी कें रिपीट विद रिजिस्टिविटी क्यों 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 कि एल बाई ऐसा इलिक्के मैं सीम्पल एसा रिपीट किया जा सकता है बढ़ा है मैं थेरिटीकल सम्झा लिख वाहूं को पर आप बार में लिखिना टैंपरेटर बढ़ने से रेस्टेंश परता है दो चीज़ सोनो बच्चों तरी आपको मैं दोबारा लेट करूंगा बच्चों कंड़क्टर मैं पढ़ता हूं तो बहुत सारे फ्री एलेक्ट्रों है एक बारी दो या तीन लेक्ट्रों या कानी निकाल टॉ तो जब फ्री ओusan जारा होते बच्चों फ्री कोलिजन हो जाता है जफ्री उलेक-ट्रन जञ रहते बाचों फ्र ऊप्र बोसे सब्सक कोलेजिन इंक्सेसिंट काम हो जाएका और यह सब फोट हन सबस्क्राइब पत्थोग जाए रजिस्टिविटी को डारेक्ट मैं समझा नहीं इंपरेंट है यही कहानी बच्चों फिर हमने टेंपरीचर बढ़ा तो सरक ऐसरे कोलीजिन बढ़े कोलीजिन बढ़े तो कोलीजिन के बीच का टाइम रिलेक्ट्रों से टाइम कम हुआ तो तो दोई तीन चार पांस फरी उलेक्ट्रों उसको निकल पाना असान है तो टक्राने की बढ़ाए कि यहां बैठा यहां बैठा है तो गेट खुल के पहले फटाक शेदिंगे फिर निकल अब पास पास बैठे हो तो नमबर अब लेक्ट्रों जादा और कोलीजिन इंपोर्टेंट बढ़ा तैंपरेटर बढ़ने के साथ रिस्टेंस बढ़ा यही का बढ़ तो टखुल कर तो ऊच्यजर को आज़ कर तो आज़ आजया है पीड्ट्र एंपरThere सब आपास फिल सेथी ख्र relaxation time bracket by toe will decrease hence conductivity bracket by formula bracket by will decrease therefore therefore resistivity and resistance will increase therefore resistivity and resistance will increase यह बनाओ जानो यह बना लो उसको में लिखवा दिया है इस formula का भी इंपर्ट है समझे है मैं मुझ से explain कर सकता हूं मुझा मैं तुम्हें इसे बोलना बढ़ता है कि इसा इसा हो जाएगा चोटा से टोपी कोर्म आपको हदा जाएता हूं बच्छों कलर कोडिंग वाला किश्चन और बनते हैं कलर कोडिंगे बच्छों जाब लगा तो दुबारा पूछने लग गए हैं रासान चीज होती है तीन चार कलर दे रहे हैं अपका कर्बन रिस्टेंगों इलेक्ट्रों डिवाइस होते हैं अब अर देखा आप ऐस और ज leurs और ऐसा कुछ है उद इस ऐसा कुछ उद टू सिच गान आप गला क्रक इस गुच है उद के स्टेंग एक कान आपर रिस्टेंग तूसरा पर ब्लिख प्ल्स ओने से स्टेंख न स्टेंगी तूक्टिज तू कलर कोडिंग अब अब लग लग लाइन से सुन्दे मिड़को ऐसे बोल दे हैं बी बी रो है है ना ग्रेट ब्रिटीज अब स्पेलिंग दवरी ऐसी है वेरी गुड वाइफ ऐसे अलग अलग नहीं है कोई कैसे भी लिखना इसको बच्छों बी को बोला जाता बिटा बलेक मेरी तरफ क्या देख रहे हूं हिकना बलेक नहीं हूं ब्राहूं आर को बोलते बच्छों रेड और को बोलते मेटा ओरेंज याद करना पड़ेगा सिरीज आपको याद रख्या नहीं उशार चोरे हो पाई इसका मतलब बच्छों ग्रीन वो सच में उशारों पे तुम तमने मुजाग माल रहा था है जगह नि बच्छी वहलेट ठीक है टेंज अगली है ग्रे ग्रेव टें लास्ट में गरीन आ गया ना यह वाइट यह मेरे जैसा है जीरो वन तू थी फोर फाइव सिक्स सेवन एट और ना प्रें अगया वाइट का यह मुल्टीपलायर आएगा बटा मुल्टीपलायर एपर 10 पावर 0 10 पावर 1 सेम कहानी जलता रहेगा यह तेन पावर 2 टेन पावर 3 टेन पावर 4 टेन पावर 5 ऐसे बच्छों लास्ट तक आप ले जाओगे 10 आवर 9 तक ले जाना ना अग्या और समस्क्रा यह तो आपका अपका अटाओं से पहली टेट मेरे दूसरी कलर से दूसरी डिशिट लिएता हूं त लिए कुछ इसा लिखता बट्चो आपका यह फिस प्रस्ट डेट यह तुम लिखिल होंकि है GOLD में GOLD में पलस माइस 5 इन वार वसे नहीं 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 प् और भीट प्लस माइनस ट्वेंट एह तो टोल्रेंस तोल्रेंज गोल ρंड नम जर Curry निखा जा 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 जाता है जैसे हम एंग एसे मेरे नम लेक्कर रिखाता हूं बच्छो एक जो तीन कलर चुह आज आज एक निख दीकाल दी में फिर कुछ भी आपको गल यशील और ह जैसे बच्चों मैंने बोल दिया फिर आपको बोलता रेस्टेंस की वेलियों बताओ यह से कलर होता है यह कार्बन का कि पेस्टर है इस टाइब की चीज़े कुछ उसके उपर बना रहता है एक दो तीन ऐसे कलर होते हैं तो बच्छों रेड रेड ग्रेय और ब्राउन रेड क गया बच्छों आपका एट एट आगया बच्छों फिर क्या पीड़ा तीसरे नमर वहला मल्टीप्लाय रहा था ब्राउन क्या है वन नमबर था ब्लैक जीर था टैन पार जीरो भी आए कोई दिक्कत नहीं और प्लस माइनस का है टॉल्रेंस सिल्वर का क्या था दस पसी ऐस यार करना पड़े हैं दौर अब दो नहीं होगा स्टेंड़ एट नोटेशन है ना ऐसे पर छटा कलर दिया हो तो मैं समझाने फिर वही बात है एक एबाद बी क्यों आता है यान है मैं आपको इन फॉरमेशन दी गई आप अपने पापा पापा क्यों बोलते हो मैं अपने पापा पापा क्यों बोलता हूं हमें बोल रखा वही तेरे पापा है अपापा पापा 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 यह संजे क्या है यह कर लेए उपर से बीबी रोए अंग्रेज का नाम है बीबी रोए अज ग्रेट बिटीश वरी गुड वाइफ इसको लिके ना बटे जा के सामने यह इसै परेण बने काल बहुरा है यह थूराण चैने सर्वात्वाले कंफीज होता है पहले म्लैक पहले ब्लैक है बाट यह सब सही यह एक गोल्ड का 5 प्लस वाइनिस और विसका प्लस-पाइस 10 कोई नहीं दिया हूँ ऑफ फोर्त और प्लस वाइसटी लेना बच्छे चीजे जाती ही पेपर पेपर निखे लीटा अब में जए से गया पेपर पेले लिखके बेठे लेगा ते सावाल वर ना भूल जाएंगा यार पेपर के टेंशन में को कि मैं इस्टा किष्णन अठक भूल जाएंगे यार ऐसे एक्जाम्पल बना कर देख लिए कि अच्छा यहां सुच्छा है कई अच्छा थर्ड भी इए ब्लेक आगा तो 10 पावर 0 और मालो क्या जोट तो combination of registers पहले combination देख देख बटाएक वारे वह दो आप्शन में पहले आपने किये हुए एक combination series है बच्छो series से end to end आपका इसे चुड़ता है और यहाँ आपकी voltage से r1 r2 r3 अलग अलग इसे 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 बच्छो V voltage आप जानते बटा series में क्या होगा series में आपका current की value दो रहती same रहेगी और बच्छो आपकी voltage बटाओ divide हो जाएगी ओभी कैसे divide होगी देगरा बच्छो आपके जानते बटाओ v is equal to ir होता है i constant हटाओ तो v is proportional to r है इसे आप पहले वाले में drop देख़ए सा आएगा v1 की value r1 divide by total resistance r1 plus r2 चलता रहेगा into v ऐसे बच्छो v2 आजागा r2 divide by total resistance r1 r2 r3 चलता रहेगा into v बच्छो इसे सीधा ही लिख रहा हो मैं आपका r equivalent की value क्या आती शीरीज में r1 plus r2 plus r3 simple आप जोड़ते हो दोबर देख़ए गाँ एक combination रता बच्छो पैरलल सब्सक्राइब के second end पे और यहां जानते बच्छो क्या रहता था सर यहां पर voltage या potential जो थी बच्छो वह सेम रहती थी और यहां पर डिवाइड परे चार्ज रहता रहता हूं करंट क्या होगा बच्छो यहां डिवाइड होगा अपने जो घरों में connection होते हैं बच्छो पैरलल में रहते हैं वह voltage आप सेम रहते हो जो अपने घरों में है बच्छो वह आपका बच्छो वह दिवाइड बाइड रटू ऐसे चलता रहेगा वी से वी सब कैंसल तो वन बाइड एक्युवेलेंट किया जाएगा वन बाइड रवन प्लस वन बाइड इस फों में आपका आगे जाएगा अब जानते बच्छो के पिस्टर से उल्टा हो गया बच्छो यहां पर वल्टेज डिवीजिन आपने बता दिया कि यहां पर वी वन यहां वी टू वी ट्री यहां करेंट डिवीजिन ब्याप बदा रहे किया बच्छो करेंट डिवीजिन गया इससतों मैं फॉर्मूला तो बना दूमा लेकिन वह दो रिश्टर के लिए वैलिड है तरी आप वी डिवाइड बाई र थी वी डिवीजिन बचाए फिर भी बच्छो फॉर्मूला यह आप देखना चाहिए और आप देखो विटे क्या था वी इस इक्वल टो आई आई आर इन्वर्सली प्रपोर्शनल है तो ऐसा लिखा जाता बच्छो आई वन आप रिखोगे तो आर वन प्लस आर टू और यह टोटल करेंट बच्छो इस फों में करना नहीं है दो में वेड़े बचो तीन में हाँ दिक्कत आने लग जाएगी आई आपका क्या जाएगा आर वन डिवाइड बाई आर वन प्लस आर टू लिख दिया लेकिन लिख के मैंने सा परिशल कार्ट द परिख के लिख के लिख कर आऊंगा प्लस परिफ आपके ऊर्ट आपने लिए है बीच में से कभी किशन निकड़ता कई बार यहां से पूचता सरवात वाले सर कई बच्छों आपका लाज से पूच रहे था पोटेंशे मीटर से तीन सावल यहां मंदें इंपोटेंट चेप्टर अपने लिए घरों में यह लाइटी उज़ती है इस टाइप से कनेक्शन अधरों खर हों हो में इस बच्छों में एक पहले डाइप का सवाल भूसता मेड़ा ना बच्छों को स्ट्रेच वाला कि श्चन ना अमसे पहले करवाता हूं तीन चेल टाइप के वेरिशन कराके इसको स्तेंडर रजल्ट में मैं बना दूगा और रजल्ट अबना इस अधर हमसे क्यों सर करते हैं अच्छे अच्छे देखो पहले असान से किसने सरू करते हैं देखे एक बार length of a conductor is stressed to stress को अधरल लेंथ of a conductor is stressed to double of its initial length stressed to को अधरलाइण करो what will be effect on its resistance बच्छा आपको पहले पता चुका हूँ मैं by or two में difference है बच्छा बाई बोलता है पहले healthy length stressed by L किया तो हम दोबारा क्या बोलें मतलब 2L final length है इस सीधा बोल दिया आपने length कर से stress किया कि stressed to double of length बट 2L आपने बना दिया है बच्छा stress वाला question में आपको क्या volume constant आपको लेनी पड़ती देखो वेटा सर रेइस्टेंस आप जानते क्या होता रो एल डिवाइड बाई ए material property में वायर को एक conductor को चेंज नहीं आपने आ दिया तो रेइस्टेंस को ऐसा लिखा जा सकता sir r is directly proportional to l divided by a इदि आप लिखते हो बाद में आर डेस सर्वात में आर तो ऐसा लिखा जाए क्योंकि l के proportional l डेस डिवाइड बाई एल एरिया के इंटुल बाद में डेस हमें नहीं पता लेकिन लेंथ हमने क्या बोल दिया 2L है बच्छो एल से ल कैंसल हो गया तो एडेस की वेल्यू क्या जाए बच्छो एडिवाइड बाई टू वेल्यू पूट करते हैं sir r डेस डिवाइड बाई आर आप ऐसे रख लो एल डेस की वेल्यू 2L है बच्छो यह आपका L a value बच्छो एडेस की वेल्यू बच्छो एडेस की वेल्यू बच्छो एडिवाइड बाई 2 चैंसल आउट करेंगे बच्छो r डेस क्या जाए बच्छो 4r सही है क्या है एक किश्टर ग्रामा फिरिश्क्यों मैं अच्छे से रजल्टे में लिखवाद हूँगा इस्ट्रेस क्या बच्छो खीचा है एक्स्ट्रा लेंथ नहीं जोड़ी है चले कुश्टर नमा आते हैं थर्ण सा उल्टेट इस से बच्छे सवाब इसी फर्में से रडिटेट कुश्ट लगत रही है किश्ट देखव अच्छो क्श्टर नमार टुगा आगेखव एक कंड़क्टर इस अप्रेश्द सब्स्टेट a conductor is compressed such that its radius becomes half of initial radius its radius becomes half of initial radius what will be effect on its resistance what will be effect on its resistance बच्छक पर याने किना विटा a conductor is compressed such that its radius becomes half of initial radius what will be effect on its resistance बच्छो यहाने को एक बार बिटाम ने क्या किया सर रोक अब हटा दो फिर वही कानी यही बच्छो रिस्टेज आपको फाइनल आरे आपको यह है तो सर लडेश दिवाइड बाई और आपका इनवार से दबच्छो सर आपने वोल्यूम में कोई परिवर्तन किया नहीं किया बच्छा आपने वही है बाद में क्या बलदा बने रिडिस आर डिवाइड बाइट तू और यह लगार कर सकता हम सरiden बच्छो आपका और यह आपका इल डएड डिवाइड बाई यह आजाएगा पाई बच्छो माझान मुझे छोटा आप लिख रहा हूं ताकि कर फिर द्रा कम हो और यह बच्चो आर वाई टू आपका इस टाइप सामने लिख लिए चाहो तो बच्चो सिंपल अपने लडेस्ट का रलेशन में बनाई रखा इस टाइप सामने लिखा अपने पास क्या 4L यह एस टीज सरी आपका पाई आर्स की रहेगा यह पाई आर्स की रहेगा लेकिन जो डिवाइड में 4 अउपर चला जाए क्या जाए बच्चो सर आर डैस इस इकल टू 16 इंटू आर सही है क्या बच्चो यह समझ में आता है जब आपने रेडियस चेंज कि किया तो पावर फोर का वेरियेशन हमने टू से डिवाइड किया टू से चेंज किया टू पावर फोर चेंज हुआ है इसलिए बच्चो रेजिस्टेंस क्या करेगा बढ़ेगा इसलिए बढ़ा दिया 4R हो गया है दूबार सुनते हैं सरी एरिया के इन्वर्सली रेडियस कम करें तो रेश्टेंस बढ़ा कितना बढ़ेगा यदि आपने एन टाइमस रेडियस हो कम किया दो रेश्टेंस अपका बढ़ जाएगा तू पावर एन सही है गया दो बार देखो बच्चो इसको नोट की फोम में लिखूंगा फिर आम नोट करना अच्छे इसन अच्छे सब्सक्राइब देखो बच्चो कैसा यदि इफ एल डेस इस एन अपने लेंथ को बढ़ा दिया क्योंकि लेंथ आपने इंक्रीज किया तो रेश्टेंस डाइकली परपोस्टनल ने डेट मींस रेश्टेंस कितना बढ़ेगा बच्चो शर आपने क्या बोल बच्छो करो दंस को अबरदी स्वेच किया इंस को खने बढ़ा दी रेडियस शचोबर इसको चोटार न स्टार लिखता हूं बच्चो इड़ीच को आपने किया और एंग्यू और कई कि मैं जानता हूँ इसका मतलब तो रैश्टिंस कम होगा कितना कम होगा तो कितना इतना कम होगा रधा आर डेस्ट जो होगा रधिवाइड भाई अपने एंट इंट फड़ादर एंपावर फोर होगा बुच्छ ऐसा कुछ याद है आपको मैं हीट में समझा तो था में मेल्टी वाले में रोड में रेडियस आरवाई टु है तो हीट को टू पावर फोर ऐसे ले ले लेना देखो एक बाद दुबार इसका एक्जामपल में समझा रहा हूं एकजामपल कैसा आजी मुझे कोई बोलता सर लेंथ आपने स्ट्रेट्स किया मेलट किया और एलबटे में तीन कर दिया तो मैं केसे सोचता सर लेंथ कम हुई तो रेष्टेश भी क्या होगा कम होगा सर कितना कम होगा वेल्यू क्या नीची है तो वेल्यू आजाएगे बैटे आल डिवाइड बा कितनी है थ्री तो आपका कम होगा जिसका मतलब क्या थ्री पावर टू तो आजाएगा सर आल डिवाइड बाइन नाइन दुबार देखना बच्छो यह दि मैं कोई मुझे बोलता कि आपने जो है कायमेटर यो रेडियास रेडियस आपने डिक्रीज करके आल डिवाइड बाइब होर कर दी है आल डिवाइड बाइड हुसका इसका पावर फोर ईफैक्ट होता है तो फोर पावर फॉर एं पावर फॉर एक्चुलिलिए ना तो कितना जառता बच्छो 60 इंट शूद 3 5-6, सही है क्या? बच्छों सीरी सीरी कानिये सांज में आनी जाए बटा, सर यदी लेंध का प्रिवर्तन है तो n स्केर है, यदी रेडियस का चेंज दे न पावर 4 है, दुबार देखो, यदी कोई कमबाइंड पूछ ले सर मुझे तो अच्छा सवाल पूछ लिया, सर दोनों चीज एक साथ नहीं पूछ सकता, पूछ सकता है कि मैंने इसा खीचा कि लेंध भी दोगनी हो गई और रेडियस हाफ हो गई, आप से इसा पूछ लिया बच्छों, अपने स्ट्राइब से कि लेंध को डबल कर दिया, रेडियस को वन थर्ड हो गई है, इस टाइब से कुछ स hectare combined effect में कैसे abd देखते दैको कैसे करता winding से जानता हूं सर 9 00 ऐसिव पढ़ती रlived लेंद बढ़ती तो रेंस्टेज बढ़ता कितना बढ़ता n square n 102 sair这个 गुट本 सब्सक्राइब सिरी आपका आर कम होगा आर कम होगा तो area Solar System artists कितना इंक्रीज योटा ड़ा n पावर 4, N क्या 2 पावर 4, अरे combined effect यह आगे है, सही है क्या, combined effect क्या आजा है बच्छो, R आपका कम हुआ, R कम आने area, area कम आने right stage, increase, इसलिए बच्छो मैंने length के काण भी increase किया, area काण भी increase किया, length के काण भाचो, N square है, radius काण N power 4 है, अब आपना combined जो भी answer आना भाच्छो, 16 into 4, that is combined answer, सही है क्या, बनागे रेखोए कि दो एक जाम पर सका और कराना पड़ेगा, लग रहा है, बता नी, अरे ऐसा सवाल पहले आ चुकी, एक बार आपको जब मैं, पावर समझा रहते हैं, पावर, कि आपने पहले 2 kg पर सेकिंड आता था, 4 kg डबल कर दिया, तो आपको कितना time velocity तर N times velocity लेनी पड़ेगी, N square times force use करना पड़ेगा, और power N cube लेना पड़ेगा, याद होता आपको, इस सारे कुशिर में stretch वाले कराएं मिटा, आपने चेंज एक चीज किया, दूसरा आपने आप चेंज हो रहा है, यदि आपको बोल देता है, only linear dimension increased two times, यदि आपको बोल देता है, शिरफ length आपने चेंज कर दिया, length डबल करने हो, मतलब आपको अपने extra wire जोड दिया होगा, फिर आपको area change नहीं देखना है, यदि कोई आपको बोलता है, only lateral dimension half हो गया, तो मतलब आपको शिरफ r by 2 effect देखना है, फिर देखना है, फिर जैसे rho constant है ऐसे lb constant, फिर simple effect में देखता, बना अपको यद्धान आपको यद्धान आपको यद्धान आपको रेडिस एकन इफेक्ट आएगा n power 4 में, length यद्ध एकन आएगा n square 4 में, वो increase, decrease तो आप proportionality से समझ जाओगे, यहां तग निकलीगा, प्रेंट पे, देखते हैं गोर, बचो simple end times का तो मैंने ऐसा बात किया, half double, triple is type यवाते हैं, कई बार अपसे percentage change बुछता बच्चो, percentage देंज में दो संभावनाइं मनती हैं, 10, 20, आपका इस type का percentage पुछा है, 1, 2, 3% पूछू, तो बच्चो दोने डाइब का साओल मैं करवाता हूँ, जादे तर आपको stretching वाले में, is increased by 20%, what will be effect on, on stretching आप लेखो, length increased by 20%, on stretching, on stretching, what will be effect on its resistance, फिर बच्चो ऐसे solve करें, हम तो सर रो L by A, सर स्ट्रेचिंग वर्ड़ आथ, उसको अंडरलाइं करो, बच्चो एंक्रीज वाई आए, उसको भी आप अंडरलाइं करो, बच्चो एक्स्ट्रा लेंज पहले, L था उप उसको 20% और बढ़ा दिया, तैसा लिखा जा सकता, पर पर पोस्ट्राइं पहले, आप ऐसे मनाए और यह डाइकली प्रपोस्ट्राइं लगे इनवर्स इसलिए बच्चो एड़ेश निच्छा जागर, अब चेंज देख लेंगे, उसको इसलिए बच्चो 20% बढ़ा दिया, तो इंक्रीज किया प्लस कर दिया, 20% इसलिए इस फॉम में किया, शोल करेंगे दा 1.2L या बच लेलो, A-L- तो क्यासे लिखें पहले, आपका ये था, बारवी एरिया आपको नहीं पता, लेकिन लेंद कितना बच्चो इस फॉम में है, तो A- की वेली भी आजाएगे, 5 डिवाइड बच्चो इसलिए, बच्चा पुट करेंगे, वेली तो क्या जाएगे, बच्चो आज बच्चा आपका A-A-G-T और ये आपका 5 और ये आपका 6 उपर चला जाएगा, और R- डिवाइड बाइड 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 आज अब आफाइनली सॉल करेंगे, तो R- we can write as 36 डिवाइड बाइड 25 R, और इसका इसा लिखा जारे है, बच्चो बच्चो 1.44 का मैं इसा लिख बच्चो 1.44 को इस टाइप सम लिख देते हैं, और हम इससे क्या बताना चाहता हूं बच्चो मैं पहली बाद ये बताना चाहता हूं, सर पलस साइद एंक्रीज़ बाइर 44 आख थो 44 परसेंट, इंक्रीज़ बाइ 44 परसेंट इसे मुझना चाहता हूं, ऐसे कितीने बच्च 0.44 R , और पच्छव को यज़िता हूं यह यह सब दो जए यह वायर में सब्सक्राइब करते नहीं यह वायर हम श्रेचिंग करते है इसलिए माँ स्ट्रेचिंग करते हैं इसलिए इसलिए में अन्मीटिंग वना बनाथ एक एक लेस्ट सवाल भी कराता हूं आप से इंक्रीज डिक्रीज में बुष्टा बच्छो कि शनकी एक परसेंट आपने इंक्रीज गया डिक्रीज से कुछ बताओ सवाल माँ करवाता हूं पर थोड़ा सा वेरिशन करेंगे यह तो आपको एक असान ही पहले वाला मुझे याद है सर लेंट चेंज करेंगे तो एन पावर फॉर है इंक्रीज आखीजर डिवाइट में मैं इस नि मैं देखोगा कि नृट ने मुरूइट को शीर कर दिया तो मैं जानता हूं कि आपका एन क्या फोर तो फोर स्केर आंसर आएगा लेकि नहीं बताँ डिवाइड में है ये मुल्टीप्लाइब में उसको मैं कैसे सोचता सर लेंथ के डिरेक्टली प्रपोसल लेंथ अपने कम किया तो आर भी कम होगा इस लाइब से सोचता उसको है मैं एक किशन अड़ देखते हैं सांसा देखें बताँ इफ लेंथ ओफ ए कंड़क्टर is stressed by 1% what will be effect on its resistance बच्चों increase और decrease में है option आते हैं जैसे minus 1 plus 1 minus 2 plus 2 is your option what will be effect on its resistance बच्चों decrease increase की form में पूछता है plus minus में option आ जाते हैं सबसे बहले जखो इस type के formula में कैसा लगेगा सर जब आपका less than 5% होता ना जब बच्चों आपका less than 5% वाली बात है तो फिर बच्चों हम जानते हैं ये दी proportional to x cube है तो percentage y को 3 into percentage x ऐसा लिखा जा सकता है ये कहां से या बच्चों unit dimension में जानते हैं और ये ऐसे बनता है ठीक अगली बात और बच्चों जब unit dimension लगेगा यह एन स्केर और एन पावर फोर वाले फॉर्मूले वैलीड है यहां वो वाले फॉर्मूले डारिक्ट वैलीड है थोड़ा और सोचते अच्छे से थिखांवी दौट एक परनी थे इक्रीज की हैं टू परसेंट वन परसेंटा Sophomis अंगे लिखा रिफ्सेंट पल्ली कि इंटो परसेंट रागए इन परसेंट लागि resolver देखो बच्छों कैसे बनाओगा बच्छों रच्टेंज का फरम दविटा रो एल वाई ए क्योंकि मैं जनता हूं मुझे प्रपोसल्टी बनानी है जानता हूं लेस देन 5 परसेंट में प्रपोसल्टी बनानी है यह की बात समभा मुझे नजराती है आप इसको एक काम कर लो से मल्टीप्ला डिवाइड करो तांकि यह भी कॉंस्टेंट बन जाए और सिर्फ एक चीज़ वरीशन दिखाए दे मुझे एल से वरीशन देखना चाहता हूं सिर्फ एल से वरीशन दिखाए दे तो नीचे भी आपने ल मुल्टीप्लाई किया तो क्या बन जाए बढ़ा स्टेंज यह रो एजटीज उपर एल स्केर और यह वल्यूम और आप जानते हैं बच्छों स्ट्रेचिंग हो से मेल्टीग यह आपका वल्यूम कॉंस्टेंट और यह तो मैट्रियल प्रोपर्टी कोई दिक्कत नहीं मेरी खाल सा आंसर वही बन जाएगा बच्छों आर इस प्रपोर्शनर ड्व एल स्केर यह परसंटेज आरी इस ही तुटाइप्स और परसंटेज ल 2 इन टु एज आनसर यह तो परसंटेज और स्ट यह बच्छों सूछ सकते थे आप उटा मिस सूछ सकते रहें यनिंशर उल्टा कैसे सोछते सर्वों रेडियस वाला इफेक्ट आ पता सकते होगे एहां रेदिएस फाल एफिक नीदง मुझे को बोलता कि रेडिएस को वन पर आ परसंट कम किया है तो in kr практиr to msZ कि अधिक्रीज किया तो रेस्टेंस बढ़ जा कितना इन पावर 4 चाहल टाइब यह निए इस इसाब से बना तुर मैं इसे रिखता है रो एल बाई एस वोल्यम को इस बना दो लेकिन एडिया को छेड़ना नहीं तो इसको वोल्यम एल को अटाओ लेक्षाट गया रेस्टेंस इनवर्सली परपोर्शनल टू एरिया स्केर एरिया मैंने आर पावर फूर रिस्टेंस पावर फूर वह इंपने बोला इस फॉम में बन जाएगा साइए क्या यह बनाओ बच्छों आपको एन स्केर और एन पावर फूर ध्यान देना बच्छों मैं कुछ कुश्चन वाप आपको अराम से आर एक्यूवलेट वाले करांगा आपको ऐसे निसोजना से यह तो हमें आते ही हैं दो चार तुम्हें आएंगे दो चार धिर धिर अच्छे कर लेंगे सब्सक्राइब तो एक पार में के बेस्टर में ऐसे यूज कर दा थे एक्वल पोटेंशल पॉइंट तो सी को बेसक बीच में जठा दो और आप में यहां भी लाइन लिखवा चुका हूं करंट विल फ्लो डिव टू पोटेंशल दिफ्रेंस हाई पोटेंशल से लोग पोटेंशल करन फ्लो ऐसे मापको पता चुका हूं कुशं का यूज करते हैं सरल कुषन शूरू करता हैं दिरे दिरे उसको अच्छाम बनाएंगे चरपां सवाल हम उससे करते हैं पहले बना बच्छो एक सरल से कुषन सरवाद करता हैं बच्छो यहां बच्छो टू ओम है यहां फोर ओम है बच्छो और यहां बच्छो टू ओम ऐसा ही फिर आगे यहां बच्छो आपका टू ओम यहां बच्छो आपका 2 ohm, ऐसे ही फिर चला, यह आपका 2 ohm और यह आपका 2 ohm, ऐसे चला हुआ बच्छो, यह आपका बोल दिया, ए और यह बोल दिया भी, आपको बता ना बटा, आर एक्विवेलेंट क्या है, क्युस्ट आप चाहिक लाइन लिखना, क्युस्टन बेस्ट आर एक्विवेलेंट, आर दस क्युस्टन कराएंगे, देरी देरे आसान क्युस्टन सुरू कर रहा हूँ, कुछ-कुछ आप लेकिन हर क्युस्टन पर समझते हो जाओगे, हाँ अचा था, जैसे बच्छा मुझे क्युस्टन को सोल करना दा आसान भी बिटा, बच्छे यह हो गया, इसका इतना हो जाएगा, और लो आ गया अंसर, और बच्छे को बिलकुल भी पल देनी पड़ता, बोल क्या रहा है, सही है क्या, मुझे तुम्हे आराम से बहले बता रहा हूँ, अधन से सीखते जाना, फिर आप उसको धिर देर अच्छे लेल पे ले जाएंगे, पहले मुझे पता नाजी दो पोटेंशल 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 अचेसर ए और वी है, तो एको मैं अभी पोटेंशल मालो, बच्छा, उप्यों मानना ही जरूती है, अच्छले बैटरी लगी होती है, हमे और एक्विलेंट वाले में बैटरी दिखाता नी, त दोरों रजिस्टर में, सेम करंट फ्लो किया तो सीरीज में होरी ते डीविजिन हुआतो पैरलेल में है, यह जोWW करंट रहावा इसमें जो गया, इसमें भी ओही गया होगा, तो सेम आपका था इसमें मैं बोलुरह हो, तो नाई रहाव सीरीज में जोडरीय दूडों और बच्चो यदि यहां 4 लगा हुआ है, यह पूरा 4 और यह 4 किसमें आ जागा है, पैरलल में, 4 और 4 पैरलल में मेरी ख्याल से ऐसे बना देता हूं, इसको फिर से 2, बात संवे आई है, बच्चो यह 2 और 2 क्या बेटा, फ़र 4, इस पॉइंट से आपका इसा दिखाई देता से यह 4 ओम, और यह आपका 4 ओम, इनको हमेने सोल करके बच्चो यहां लिका है, सही है क्या, 4 और 4 पैरलल में, नहीं समझो तुम तो बाई, नोट, आइडेंटीकल, एन आइडेंटीकल रिजिस्टर, एन आइडेंटीकल, तो रिजिस्टर कितने बनेंगे बच्चो, सीरीज इन आइडेंटीकल, और यह पैरलल में पैरलल में और बच्चो, आज डिवाइडबाई न, सही है क्या, हमने क्या बढ़ा सर यह भी 4 और यह भी 4 दो है, तरलल में है, 4 और इवाइडबाई जो इसे 2 र बना है, फिर देखना बच्चो एक बच्चे से, सार अब फिर दो पा पैरलल में, तो एक फाइनल सर की डरो करता हूं, यहां पर 2 ओम है, सर बी यहां भी 2 ओम है, और बच्चो यहां देखो बिटा, सर यह 4 और 4 भी मेरी ख्याल से क्या बन जाएंगे, 2 ओम, बिटा यह पैरलल में है, सीरीज में है, कैसे बता चलेगा, सर यहां से एसे करेंट फ स्रोल आप करना, थोड़ा तर अपरी वर्तन करता हूं, मैं एक आसान सा क्यूशन सरवात किया है, इन फाइनाइट सीरीज के मने क्यूशन आपको वहां स्रोल करवाता है, यहां भी पोसिबिल्टी बनते हैं, तो आपने आपाज करना, थोड़े दिर बार, एक तो क्यूशन आपको वहां भी बताता हूं, सेम पोटेंशिल पॉइंट यह दी होंगे, तो बच्छे वहां करन्ट फ्लो नहीं हो गए, वहां चारज फ्लो नहीं होता था न, देखते कुछ क्यूशन होंगे, यह क्यूशन आप बता हूँए डरेक्ट, बता बावगे तो बहुत अच्छ शकल से अला से पहले से सवाल है, लेकिन पटा मैं ए और भी हठागे तो सीरी जी का लगा दिया है, सीधा अंसर बताओ, अराम से देखो, बीशेक सेकंड, लो टाम, देखो कैसा, तो पहली बती समझ मैना जी बच्छो यहां करेंट जा सकता है क्या नहीं, और यह से यह फॉर सीरीज में एट, एट और एट परनल में फॉर, फॉर टू और टू कितना है, फिर भी एक बना देता हूं, इसका सिंपल सिर्कीट बनाते है तो बच्छो, शर यह टू बन जाता, यह आपका ऐसे फॉर, यह बच्छो ऐसे फॉर, तो सेम रिपीट नीचे, यहां भ आरे बच्छो, यह एट, यह एट, एट और एट परलल में फॉर है, फिर सीरीज में दो प्लस चार प्लस दो, इस एट, इस एट, स्वामने किश्ण में बना उसका अंसर बताना, आर बी के बीच में एक्वियलेंट, डो हट दो ओम, दो ओम है साब, एक जगा वन ओम है, सेवन ओम, देखो, छेज़े जगो, तो, पॉर ओम is the right answer, तो तो जगए यह ए, आरे रे रिश्टेश का मातो संजते गा, रे रिष्टेश का मातो सिंपल सा देखा जातो, एक लठली करने को तयार है वो पो पोटेंशला एक इसको ड्रोप करें वह लो सोना उसको वह क्यों जाएगा तर यहां अच्छे से बच्छो यहां तक करेंड आगा साहिए सर एस सर यहां भी जा सिकता रहे अच्छे बास सुनना तर मैं बढ़ो बच्छो कॉन सा पाथ इजी तू यह 2 ओम है और एक काम करो यहां पर ववन ओम और यह 2 ओमका यहां देख वैंत अच्छोओ यह यहां सम्हाओना कम पूरी करीट को बोले यहां से चला जए पर सवादा से पूच्टा बच्छा सब्सक्राइब यहां अगर्ट कम लगेंगे तो यह निगल नहीं फिर तो बच्छो दोनों जगे जाएगा इस चीज़ को बहुत सोट सर्कीट जब कोई रेस्टेंस नहीं है सर्कीट सोल्ट हो गया चोटा सर्कीट हो गया वहां से शीधा करेंट इकल गया है यह मत शोचना फिर अलग तरीका पर यह पैरलोगे जाते हैं सही जाएगा सही है क्या यह बोलना सब यह कम है या भी टेगा नी आरेक्विलन की वैल्ली किया जा सब्सक्राइब करेंगे सेम पोटेंशिल में कुछ आपको समझा चुका हूं मैं कि बच्छो सेम पोटेंशिल पॉइंट यह तो दोनों की वी की वैल्यू सेम है और यदि पोटेंशिल डिफरेंस नहीं चार्ज फुलो करता है क्या पैस्टेर वाले में यहां क्रेंट फ्लो है बच्छो यहा यहा रहे है लि मोट्य को अब लारे मैं पोगरे लिल होरी की पोइंट यह आपका दी know से यहां देखा जाए तो आठ रिजिस्टर लगे हों और आपको और एक्विविलेंट बनाना है थोड़ा मैं समझाता हूं बात को पहले बच्व एक बाद समझना में चलो सवाल देखेरी मैं पूछा चाहूं आपको ऐसा बता रहे ता मैं सिंपल यह बता रहें चारेंट जो है ना करेंट एटू बीफ्लोईंग है करेंट की डारेक्शन इसे बता रहे हैं इसे जारा फाइनल और आप से अफसर में आ जाए कि को वाई और इसको जैड़ पाइंट मार कर दिया शर्ए एकस की ज़्यादा है की जैड़ की यह एक्स और वाई और जैड़ की पॉटेंशिल क्या है यह बताओ देखो बच्छों एक पास समझ में आई आपको सर्करंट हमेंसा हाई पोटेंशिल से लोग पोटेंशिल जाद जादो हमें नी जानता आपकी जादा और वी की कंब है सही है क्या हो जाना बीन जानता सर्ए और एकस में भी ऐसे एकस की तरफ करने चाया तो एके वैल्वे जो हो जादा पॉटेंशियल से रिशों जो बी पोटेंशिल है अब जब भी मिदो कीशन आ जाना है यह एक जाएगा सर डीजन हो गया तब महली बात तो इसका जब भी सरकिट बनाएंगे न एससी तीन लाइने जाएंगी यह आर यह और और यह भी आर क्यों पता सक्की करेंट डीजन सामने दिखा जिए पैरलल है चीक बच्छा में क्या बहुत है बटा सर्य यह यह भी आर सेम इधा वहला कर दो यहां ब्पद्ट नियुक्र टॉट्श जाने में भी वही रिजिस्टेंस आप चली है पर यह वहर यह यह पर आपनेशिज ओफ एक्स पोटेंशियल ओवाय और पोटेंशियल ओव जेट जो है बरावर सब्सक्राइब और एससे जाने में पुए बोही र सेम टाइप का आपके सामने वाला पोजिशन खड़ा तो सेम टाइप में ड्रॉप होगा अच्छा तो एक मतलब यह हो गया सर तीन अलग अलग पनाने जूरती सीधा जोड़ दो इनको सीधा जोड़ दो फिर मैं बोलता हूं क्या एक से वाई में करेंट फ्लो कर सकता है क्या लाइक्स से वाई कर लो करसकता है नहीं करेगा क्यों नहीं में करेंगा सर सेमध पोटेंशल कभी करने फ्लो करता ही है क्या क्या है जाएक से नुद प्रश्च्न के जुड़ा। य से भी जुड़ा हुआ है, य से भी जुड़ा हुआ है, और ज्ट से और सारा है कि क्माइटस का मतलब क्या हुझा जाएगा? चाहे बच्च आप एक से बोलो, चाहे भी से भी सब्से आर, और रोर अब मेरी कहालता सान है, ये कि तना पेरलल में इंटरल में और डिवाइड वाइट यह कितरा बेटा कहां से बता रहा हूं तो बच्चे यह भी आपका और भाइटरी और यह भी आरवाइटरी आंसर कितना आजाएगा तो और यहां इस कानी से शिक्षा मिलती है यह अप करेंट इक्वलिस्ट डिवाइड सरीक वली कैसे बत तो नहीं करता चले एक भी देदा पीटा आई एक्स से आई या करेंट केंट नोट फ्लो करंट कांट फ्लो फ्रों एक्स तू वाई और वाई तू जाना है नहीं बच्चू सेम पोटेंशिल पाइंट पर नहीं फ्लो करेंगा इसके अच्छे अप्लिकेशन में आपको करव हम क्या समझ जो रिषय कि आगलेंगी थी सेम रिषिस्टेंस हैं तो सेम पोटेंशिल पॉैंट बना वीटा थिक अपने कमरी का स्वाल है अपना रूम में ज़र क्यूब का सवाल है क्यूब में ऐसा एक्जाम्बल मुना बच्चों यहाँ हाई पोटेंशा केमरा लगा हुआ हाई पोटेंशल पॉइंट जहां नीचे इसके बोडि डाइगनल की अपोजिट नीचे वहाँ पे बच्चों लोग पोटेंशल आपको आर एक्ड विविलेंट बताना पूरे कूब की शिका अन्सर यानने क्या क्यूब का आर एक्ड इक्ड आसर यानने कया बोडि डाइगनल के पोजिट यहाँ और यहाँ निचेिजिचे ओजु है tomar है एत्या कितना हैगा 5 divided by 6 आर बच्चो बोडी डाइगराल के बात कर रहा हूं कहीं से आप इंटर किये बिटा जैसे बच्चो यह अपना कमरा है यहां आप यहां से इंटर किये और यहां आप एकजिट जा रहे हो A और B यह आपके बच्चो इसको मैं डाइगराम के रिड्रो करता हूं अच्छे से वही कानी में मानता हूं यहां दस वोल्ट है फिर आपको समझा पाना ज्यादा आसान हो है A बच्चो फिर आपको पोटेंशल पाइंट मैं वैल्यू बेस बताऊंगा देखो बच्चो कैसा मा उसकोने से चलता हूं हर आजबी उपर आर है उसकोने से चलो करिंट डिवाइड होने है मेरी ख्याद से तीन रस अच्छे सुन लो बहले बेटा यहां से चलेंगे सरफ तीनसारके आजCr हो सकता ही यहां तो आप नीचे आजाओं उसकोने से और आप ऐसे चले जाओं चैसे तरह आजब आहां जाओं यहां जारो तरह निचे सार हा हosaur हो और संक पोइंट आँ पर सट्री के पास एपात बाद मनेंगा मो बच्चो पहले वाले तो में वोल्टर ड्रोपवा थूव तो कितनी पटेंशेल है इस पाइट पोटेंशेल और बच्छो इस पाइट पोटेंशेल है और वेश्या कि अब यह नियुक्त वेश्चे सकुड़ को एक पॉइंट पर आओंगे आप यह तुछ न्युक्त वात न बच्छो न a वहाँ प्लुट वहां पहुंचे चाहत पर सब्सक्राइब बच्छे सब्सक्राइब के यहां जाते हैं इस आप को नफिके यहां नीचे जाते कि यहां से वहाँ गये तब भी क्या विटा 5S에 आगे चलते हैं बच्वा कहां गये तम नीचे का अगे नीचे इससाइट कर आ सकते हो डिएक अपनाइट ौप ने करसे यहां से नीचे यहीं वहांसे आई नीचे और वहां पेंचे ठीज कर ंप secure वाले का वहां नीचे और वाun इपर वाले गांड भी पांच वोल्ट तो छे रिजिस्टर पांच में आपको छे रिश्टर लगाने पड़ेंगे एक दो तीन चार पांच और छे आप देखो भी आपके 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 आप कहीं से आप चले जाओ कहीं में चले जाओ आप दोबार रिमेंट कर अब आप समझ बागों बचाओ मैं कमबाइंट लिए बताऊँगा तब सरसरवात रहां से किया था एक बात सरा आप यहां से कहां नीचे पहुचे थे नीचे से आप यहां भी जा सकते थे और उस कोने में भी ठीक वहां से कहां ने बढ़ा तो नीचे या तो वहां तो एक कोना कोमबन हो गया है यहां से चलने पे और वहां चलने पे एक नीचे वाला कोना कोमबन हो गया है तो आपने पस के सब्चेंट बचे नीचे बोडी डाइगनल से तीन रस्ते बनेगा पाओं गए जो आपका कॉमर्स पाइंट था यहां जाब पाऊंट पाऊंट था टीन पॉइंट पी जाने के लिए फिर आप पे जाओ आर और और ऑर बच्चों यह बारा के बार रिष्टा तो अब आसा ने आरवाई थी आरवाइ थी आरवाई थी आरवाई थी थीए हुआ इसे तीन आपने बन जाएगा यहां से यहां और यहां और यहां और यहां फिर डिवीजन आ गया तो आपको सेम पुटेंशल पॉइंट आइडेंटिवाई करने मुस्किल हो जाएंगे यहां से चले तो एक निए यहां एक उपर जब नीचे आगे तो दो ही पॉइंट बचेंगे कि यह बनेगा एक वहां उपर बनेगा उस बोडिशन अप्सन आएंगे उपर यहां और यहां बस वसारी को लाइड होगे बच्छों के में इस खाव जाते न फिर यह सी सी यह चे सी और यह सेही सेम काने कि इतरी मन जाती तीन सी चे सी और फिर तीन सी बनागे देखलो उसका का अंसर गया बन जाएगा यह आपको याजवना सी वेल्लू कि अपिश्टर वाल में करवादा था बिट आज देस्स वाल नुं करना इंफानेट सीरीज वाल फिर बनता है बना बच्छ आपने बिटे एक क्युष्टर में बना रखा हो आपको दूद्ध खुझ सोल करना इक सिरीज वाला मैं करें और आखनी तो आट आरे श्युष्टर करना इंता रम मैं अंच को यह लिए आपको आरे भार सेचर्क किशन है मने बनाा था बच्छों अब यह आपका पका आर हे यह आपका आर है और यहाँ पी माल ले्हा सेम यह चलता रहेगा यहां आपका आर यहां आपका आप सिंपल ऐसे इसको अटाया सिंपल ऐसे ले लो एवर भी यहां और यहां बच्चो आप इन फाइनाइट है सोल ग्रोफ टावट कि बच्टर मना रखा इसा और एक्विवेलेंट को एक समान लेना ऐसा सर्किट बन जाएगा एक अरुबी के बीच में इसके बाद देखो शारा रिपीट हो रा बार बार सेंट टू कड़ा क्याकि बाद सता दूिकी को बाद सिंडार भीती बारा झाल कि को बार प्रोभक बाद जिए स्थ्योंण समझाओ बाड़। कर दो कोंपना करदा है वहां मैंने साथ है बिटा कि वेश्टरवाले में सोल गया जब बना देखो अपने हाप एक दो और असान से सवाल से वो देखते है और बना लियोगा तुम लोग पहले जानते हो कि पर श्टरवाले महीने साथ है बच्छोबा कि छे मांसरी स्टाइप काई था है तो यहीं ईजी से किश्ण और बनता है बटा कि कई वर ग्लता वाइर है और वाइर कि आपने दो रिक बना रखी और इंसे निकाल दिया कभी और यहाप शेनिक और इस टाइप से पुझता है कि वायर थी आपकी लेंथ एल की थी इस टाइब से रेडिये साहर था अपने कुछ रिंग बना दी क्या फरक पड़ जाएगा इस टाइब की बाते आप से पूस्ता रहता है अब तक बच्छों मापको रजिस्टिविटी चेंज नहीं कर रहा हूं पहले कि तो किस्टन में और फिर इस्टिविटी चेंज होगी तब भी कोई दिक्कत नहीं कई बर क्या करता बच्छों आप से बहुता है एक्जाम्पल देखो उन्हें बोला बच्छों एक लेंथ एल है एक लेंथ एल हैसकी रिस्टिविटी ये एरिया ये है तो रिस्टेंस के आजाया सरो एल भाई टीपार आ आ गया इसको और प्र Żूं में बनादिया एक रिंगे की समने रिंग मना जाखनW आपने इसको डॉटल रिस्टेंश पर नियंदाईर अपने invaluable ऐसे तो श्जाए और ने फाय इससे बना लिए उसमें आपार वी फिर द्ष्टा है एक्विलह निवना अलिटु आX क्योंग नाप आप पाता हो यह हाई पोटेंशिल लो पोटेंशियल मैं क्या जानता हूं शर मैं ऐसा कुछ तग या को मोड दिया तर श्टेंश अपने पड़ा हम तर जानते सर आर इकल टो एल भाइये बच्छो आपने एरिया चेंज किया गया रिंग में नहीं किया है निचे भी रिस्टेंस किया हो जागा बच्चो आपका रभाई टू अर सही है क्या पहले वाइर थी सिंप लिश्टेंस आर आपने मोड के गरींग बना दी और बीच मापने जोड दिया एले लेंग का रिजिस्टेंस आर था तो बच्छो उपर वाले हापका क्या हो जागा रभाई टू नीचे वाले आपका भी आरभाई टू सर्किट की फों में बनाना बच्छी आपकी लोग पोटेंशिल पॉइंट है तो सर ऐसा बन जागा यह और यह आपका भी ऐसे बनेगा आपका रभाई टू और यह बच्छो आपका रभाई टू कितना अंस्रा जाए बच्छो पैरलल में और एक्विलेंट सब्साइए क्या सब्साइए क्या जो सिंपली थी मैं यहां इसको वायर में जोड़ता ने और भी ऐसे पॉइंट पर जोड़ता तो इसे वर रिंग बन आदिया और आपने क्या किया यहां से करेंटींटर की यहां से बता दो बता आइचा जाता बिटाओ अपका हाई पौईंशल पईंट पॉइंट थो बता दें पर को अपका थरी आपका आप खरी सिक्जिंट उपर वह तो अब धुछ बतारे का आपको यहां बट्मुख यह इसा यह 240 है एक तरीका यह भी है 240 पताने मतलब पता क्या चाहता आप यह बोलना जाता दा बच्छों उपर वाली जो लैंद्ध है ना ओट्वल भाई थ्री यह बोलना जाता है जितनी लेंद्ध बच्छो क्या अपने एरिया चेंज किया जितनी वायर मोटी तीनी मोटी है हमने एरिया चेंज नहीं किया तो उपर वले क्या बन जाएगा सर रिस्टेंज यहां 2R by 3 यह कितना हो जाएगा बेटा R by 3 अब मेरी ख्याल से आप फिर से निकाल दोगे यह A or B ह है सर कितना कितना है 2R by 3 और यह कितना बच्छो आपका R by 3 फिर आप पैरलल में है तो आप सोलू कर दो बच्छो 2R by 3 into R by 3 divided by दनों को जोड़ेंगे तो R हो जाएगा चैंसल आप करते हैं तो क्या बन जाएगा बच्छो आपका 2R divided by 9 देखो मेरी गाल सभी का है अर्बात सब्सक्राइग यह एक वायर है एल लैंस की एरिया कि दोनों पाइंट में पाटेशिल जोड़ते तो रस्तेंस उसका R है उसको रिंगी फोम में आपने बना दिया कभी बोला बच्छो डायमेटरी कर जा जबी बोलता बच्छो 90 डिग्री पे चलागा यहां से इंटर की उसे फ़रकी पड़ा हुजे मैं जानना चाहता हूं बच इतना टुकड़ा था यहार भाई 4 और यहार भाई 4 और यह कैसा कनेक्शन मनता पैरल कनेक्शन और कभी को आपको अब बतारे का ऊपर वाली की डिस्टीविटे नीचे से दोगुनी है कुछ भी तो हम कोई कुछ धिकति निव जांते पूश्टरी जानते कह अएंकर उन्स्राएं चोटा तुट सबस्दर शटीवीटी इस फोल करा जिखाता हूं तुमें देखना अस में और भाई धक्से कि दो रिश्टर हैं सीरीज में लगे हुई है उनका रजिस्टीविटी का आपका इक्विलेंट होगा बताओ इक्विवेलेंट रिश्टीविटी ओफ देट कंडुक्तर्स अब लिखके लेखते हैं तू कंडुक्तर्स हेविटेविटी सिग्मा फॉन और सिग्मा तू ले कंडुक्तिविटी यंद्स वेल्ु उफ इक्वीमेलेंट कंडुक्तिवीटी पीaison इस कंड़ेक्टर्स सामने डियागराम बनाया वो संदियों तराम से ट्राइकरां इसको बार में छोड़ना तुम इस ट्राइकर के देखेना बच्छो उसने क्या के डालक तरी के से पूछा तर नीट में अठारा में सवाल जिस्ते नीट बहुत ही जाता तो उस्ते माहा था ये अपको भी बोल दिया की ठीक अप जानते हो अर्वन कलसार टू मैं भी जानता हूं आप रो भी निकाल लेते सर आर को टागे रो वन एल कर बोल ऐसे कर लो यदी लेंथ हो यह कुछ नी बोलो से मानना पड़ेगा तो इनक्या बच्छो आपको था था अप चोट रहा हूं आप इसका आपको बता आप आई तो अरे कम हत्मा यह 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 अंसर हो पाएंगे क्या यह यांसर हो पाएंगे सिधा तर नहीं चुटना यह अरे यह अर्य है तो जानते है आर और रहा देख लेसे कुछ बनेगा देख लेना कि एक क्यूशन आपको मैं सिमेट्री अकर आगर दिखाता हूं सिमेट्री अपने अलगती कि आगे तो है और कुछ फोल्डिंग वोलता को इने विद्व पूलता है लाइन अप सिमेट् symmetry बच्चो एक और यहां देखना line of symmetry कैसे देखी जाए बच्चो अपने folding से square को double करो ऐसे मैं नहीं पढ़ा रहा है ना आपको simple दो तरी के बताम दोनों ही आसान है तो line of symmetry से देखे जाती बच्चो यदि ये line आपने डो किया कहीं भी symmetry के लिए इसके condition है बच्चो इस line of symmetry पे along line of symmetry along line of symmetry कभी भी resistance नहीं आएगा along line of symmetry कभी resistance हो ही नहीं सकता है यह line of symmetry पे resistance longitudinal आ रहा है इसका मदो line of symmetry में गलत माने वही है बच्चो line of symmetry पे लेकिन ऐसे वर्टी परपेंडिकुलर डारेक्शन में resistance आ सकता है परपेंडिकुलर टू line of symmetry दी resistance है तो सही है कोई दिक्कत नहीं है लेकिन along यदी है longitudinal यदी है तो बच्चो ऐसा पोसिबल नहीं हो पाएगा जब भी आप line of symmetry बना लेकि इवाज का विसेश धियान देंगे आप ये देख लो line of symmetry अलों कोई resistance हो नहीं आ गाए लिए आगा तो आपने गल्ट मनाई छोड़ दो एक तरीका दिये है बच्चो number one आप line of symmetry बना ले न step number two इसको दो तरीके से बच्चो step number two step number two आप दो तरीके से solve कर सकते हो एक step number two में कैसे कर सकते हो बच्चो आप पूरी दो line of symmetry हैं ने बच्चो line of symmetry को same potential line मान के solve कर दो same potential line जितने भी point line of symmetry पे हैं सबको same potential अब मानो एक जगा join कर दो और question को solve कर लो half question solve करो गया half half solution करो गई हाफ solve करने के बाद तो R equivalent के आएगा बचो 2 times of sold one ज़ा अपने solve के उसको double करो थोड़ दिन में बता हूं क्या मा बोल रहा हूं line symmetry कैसे देखुआ सर लोंगी ट्यूडल में कोई resistance ने आएगा एक तरीका ज़िक कुशन solve करें तो जितना line of symmetry बनाई सितने भी point वहाँ बने सबको एक potential मानलो क्यूशन solve करने लग जाओ अपने आप दिखा कैसे यह एक तरीका बच्चो जहाँ point आए न बटा point of intersection जहाँ point of intersection आए किस पे on line of symmetry point of intersection जहाँ भी आएगा line of symmetry पे उसको आफ sort कर दो उसको disconnect कर दो या बच्चो sort कर दो filament कर दो या बच्चो sort कर दो जहाँदे आँसानय है यह ज़्यादी तरीका बच्चो यह एजी तरीका है दोन हैं क्यूशन बताता हूं आपको एक कैसे मैं बोलत रहा हूं मैं बना रहा है अच्छा जगारो भूद किशने समय जा हो बच्छों मैं बना रहा है मैं चली एक ही यंग सिर्ण। झाल हो ईसे की ठीक है छी यहां हर डाय टाइप बेहर री टाइप च्छेप षय ऑर इस दीच आ रहे हैं Kap 104 अधना अब इसको दो बनाओ स्छान陀 fuck ऑपना स्राकु जिए नहीं बन सकती टोट कैसी बनेगी सबस notifiedually जाते यह ultimate उन्सट करने को काइसे करो एकट्याइज एक पॉइंट और इंटरशेक्शन है इसको आप सोट कर लτιो यह एए पॉइंट और इसके बीच को निकालना है कैसा अमने निकालता ने खो ए और भी आप एसा ही रखलो र earnest इसको आप एसे मिला दूँखे भूश धो इसको कहां कर दो इसको बाने गाल दुस्ऐतर यहां से मिलादिया है यह भी और उर यह भी और डारेंट यह जोरेमी हुए अच्छा ऐसे भी कहां जाना पड़ेगा बच्चो देखो मेरी यह आर ऑर यह आर और यह और यह आर क्या भाइड आप शरये आर चले गए दिखि कैसे हो गया और और यह अर्मेल के टूरों जहां यह दोनों पइंट जोइन कि उससे फिर एक और है और यह आपका यहां बिपर सही बना दिया जब एस जाएंगे इस रस्ते देखो यहां पर बना ठीक तर बनाया इस और इस पेंट के बीच में एक तो आर सीधा है यह आर और अबने बोल जोए टूर सार बच्व यहां से हम पॉच्च गई हां एकार और डंब पर एक पोह। эт खाहते हैं पिल एक यहां से चलएंगे एक आर है इस पॉइंट पे पोच्छ गए तर यहां पर यह वरा और यह का टू आ यहां तक तो यहां कैसे बनाता बच्छों में जो एक 可以 लाएं 811 ay breaking कर दो फिर फाइनली आर और ये बच्छों किशन करना असान है अब किशन बन जाएगा इसको ऐसे देख पाना मुस्किल था मैंने क्या क्या लाइन स्विंट्री बनाए बच्छों पाइंटर विंटर सेक्शन पर जुड़े वे तो खाटा दिया एक तरीका ये बच्छों करने या इसा आर शर्यवी ऐसा आर यहां भी ऐसा आर यह एसा आर यह सकत GB 2 इस एक अपने peas. इस पॉइंट पे इसको ज्वाइन कर तो डारेक्ट फिर फिर भी सोल करके और डबल कर दिया अनसर तब भी वही आए जो आपको महां से आ रहा है एक तरीका यह ज़कता बच्छो शाइल आपने पड़ा होगा बिटा पूरी की पूरी पूरी लाइन को एक पोटेंशिल जो भी होगा ना और यह वाला पॉइंट सेम पॉटेंशिल पॉइंट है कैसे पता चल रहा है यहां भी वही कानी यहां भी वही काने से बन जाएगा आपका यह ज्याद आशा ना बच्छो इसको करना यह अपने कियार इसको छोड़ देना ना आपको सिमेट्री की लाइन करने आएगी आगे तो बच्छो पूड़े आप पोटेंशिल मैच कर पाने बड़ी दिक्द हो जाएगी से मिट्री लाइन बनाई डिस्क्रेट किया देखो बच्छो आसानी सोल हो जाएगा आपको पर करना भी बढ़ता सब भूल ऐसे करते ताम फड़ा बटेंगे बनाश आपको ओस में चाहिए आपको अ लूड़ कि ओस अ